हेलो आज हम बनाने की पालक पानी मैंने करीबन 500 ग्राम जितना पालक लिया है जो मैंने गरम पानी में 2-3 उबा लाने तक बॉयल स्प्रांच करके रखा हुआ है अब इसे हम अच्छे से मिक्सी में पीस लेते रहे है पालक की प्योरी हमने रेडी करके रख ली है अब सबसे पहले हम एक पैन लेंगे उसमें करीबन तीन से चार चम्मत जितना ओइल अड़ करेंगे अब गरम होने के बाद हम यह जो पनीर के पीस है वो थोड़े से इसमें प्राइ कर लेंगे है यह प्राइ कि वह किसी समय अभी साइट पे निकाल ले लेंगा तीन डमाटर और चार बड़े प्याद लेकर इसको अच्छे से बुनके फिर हमने ग्रेवी रेडी करेंगे अच्छे से डो मिनिट के लिए पका लेते हैं अच्छे से तूख होने के बाद इसके अंदर हमें अध्रफ मेर्च और लतुम की जो पेस्ट रडी की है वो एड़ कर लेनी है और इसको भी इसके साथ अच्छे से पका लेना है इसको परीबन चार से पांच मेनिट तक पकने देते हैं और ठक लेते हैं मीडियम फ्लेम पर ही इसे पकने देते हैं इस स्टेट पर हम इसमें थोड़े स्पाइसे से अड़ कर लेते हैं एक चम्मच इतनी लाल मिर्च दो चम्मच गन्या जीरा पावडर एक चम्मच पिचन किंग मसाला और एक चम्मच गरम मसाला स्पाइसिस को मिक्स करके दो से तीन मिमेट तक पकने देते हैं आप देख सकते हो अब इसमें से तेल छूटने लगा है इस स्टेज पर हम इसमें एक चम्मच जितना बटर और साथी में जो हमने रैडी की हुई थी पालक की ग्रेवी वो एड़ करेंगे और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे अब देख सकते हो कि इसे हम ज्यादा नहीं उबालाए पालक को तो कितना अच्छा ग्रीन कलर आए है इसको हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है इसी स्टेज पे हम पनीर डालके अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और करीबन 9-5 मिनिट तक इसको पकने देते है यह gör अच्छे से पक गया है इसमें हम स्वाधनिसद नमक अड़ कर लेते हैं और नस्ट में थोड़ी सी कसूरी मेथी अड़ कर लेते हैं और इससे मिक्स करके 2 मिनिट तक पकने देते हैं तो सब ची हमारी पालक पनीर बनके रल्डी है आप इसे गर्मा गरम रोटी नाम तंदूरी रोटी किसी के साथ भी सव कर सकते हो बबाई गाइस प्लीज लाइक शेर और सब्सक्राइब मैं यूट्यूब चैनल